तो पहली एप्लीकेशन है एड गार्ड। यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपना website ओपन किया हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं आपको बहुत सारे ऐड देखने को मिलता होगा और आप इन सभी ऐड को बंद नहीं कर सकते हो। लेकिन जैसे ही आप एड गार्ड एप्लीकेशन को ओपन करोगे और यहाँ पे आप इस सेटिंग को ऑन कर दोगे और ऑन करने के बाद अब आप कोई भी website को ओपन करो, जैसे कि यहाँ पे मैंने क्रोम browser ओपन कर लिया और यहाँ पे मैं इस website को यूज कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऐड था लेकिन मुझे शो नहीं कर रहा है। और अगर मैं नीचे जाऊंगा तो देख सकते हैं यहाँ पे भी ऐड था, नहीं शो कर रहा है। और अगर नीचे जाऊँ तो यहाँ पे भी ऐड था, नहीं शो कर रहा है। अगर मैं कोई आर्टिकल रीड करने जाऊँ तो यहाँ पे भी देख सकते हैं ऐड था बट मुझे शो नहीं कर रहा है। देख सकते हैं ये देखिए यहाँ पे ब्लैंक स्पेस है, यहाँ पे जो भी आपको ब्लैंक स्पेस दिख रहा है यहाँ पे ऐड था बट मुझे शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने एक ट्रिक लगा दिया है जिससे कि यहाँ पे ऐड ब्लॉक हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप अनोइंग ads को बंद कर सकते हो इस वाले ट्रिक से। दोस्तों दूसरी एप्लीकेशन है Datally। इस एप्लीकेशन की मदद से आप फालतू के खर्च हो रहे एमबी को बचा सकते हो। कैसे? यहाँ पे आपको सेट डाटा सेवर पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर आप नीचे देखेंगे तो आपका सारा एप्लीकेशन डाटा सेवर ने ऑन कर दिया है। और अगर आप पर्सनली उसे ऑन करना चाहते हैं तो मैनेज डाटा पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन-कौन एप्लीकेशन आपका कितना एमबी खर्च करता है और आप उन्हें पर्सनली यहाँ पे बंद कर सकते हैं और चालू भी कर सकते हैं। ये देखिए टिकटॉक सबसे ज़्यादा एमबी यूज करता है और आपका ये बैकग्राउंड में यूज करता है। जब आप टिकटॉक इस्तेमाल नहीं भी करते हो तब भी ये आपका डाटा को यूज करता है। तो यहाँ पे आप इसे हमेशा ऑन रखिएगा तो आपका बैकग्राउंड में एक भी एमबी खर्च नहीं होगा। लाइक देख सकते हैं यहाँ पे आपको बबल में दिखाएगा कि अभी कितना एमबी खर्च हुआ है। कोई भी एप्लीकेशन आप इस्तेमाल करो, जब आप उस एप्लीकेशन को यूज करने जाओगे तभी आपका एमबी खर्च होगा और जब आप उसे बंद कर दोगे तो आपका एमबी खर्च नहीं होगा। देख सकते हैं इतने ही देर में ये दो एमबी आपका खर्च हो चुका है और जब आप इसे बैकग्राउंड में बंद कर देंगे, क्लोज कर देंगे तो आपका ये बैकग्राउंड में एक भी एमबी को खर्च नहीं करेगा। दोस्तों तीसरी एप्लीकेशन इतनी कमाल की है कि आप सभी को मैंने परसों ही बताया था इस एप्लीकेशन के बारे में, लेकिन ये एप्लीकेशन Play Store में नहीं है, इसलिए मैंने इस लिस्ट में इसे ऐड किया है और वो एप्लीकेशन है कॉल मैनेजर। दोस्तों इस एप्लीकेशन से आप अपने फ़ोन में इनकमिंग कॉल्स को आउटगोइंग कॉल बना सकते हैं, आउटगोइंग कॉल को इनकमिंग कॉल बना सकते हैं, यानी कि आप अपने कॉल लॉग को एडिट कर सकते हो। अगर आपको किसी को प्रूफ दिखाना हो कि हाँ देखो मैं उससे बात नहीं किया हूँ, इससे बात किया हूँ, तो आप इस एप्लीकेशन की मदद से एक फेक प्रूफ बना सकते हो। तो उसके लिए यहाँ पे आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद अगर आप इसका नंबर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे पेंसिल वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, इंटर कर दीजिए आप कोई भी नंबर जिसे आप चेंज करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे इंटर कर दिया प्लस नाइन वन।
ये देखिए मैंने डन कर दिया, ये नंबर चेंज हो गया। अब मैं इसे इनकमिंग आउटगोइंग से इनकमिंग बना देता हूँ। यहाँ पे ड्यूरेशन जो है उसे मैं चेंज कर देता हूँ। ये देखिए मैंने सिर्फ चार मिनट बात किया और इसके बाद टाइम यहाँ पे मैं चेंज कर सकता हूँ। ये देखिए मैंने बारह बजे बात किया और उसके बाद यहाँ पे मैं डेट भी चेंज कर सकता हूँ। एक का है मैं इसे दो कर दिया और इसे अपडेट कर दूंगा और ये आपका कॉल हिस्ट्री में जाकर देखेंगे तो यहाँ पे आपका ये अपडेट हो जाएगा। ये देखिए, तो इस तरीके से आप किसी भी कॉल हिस्ट्री को एडिट कर सकते हैं। दोस्तों अगली एप्लीकेशन और भी खास हो जाती है आप सभी के लिए, क्योंकि अब से आपके फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो अब से आपका नोटिफिकेशन आपका फ़ोन पढ़कर बताएगा कि हाँ किसका नोटिफिकेशन आया है और कौन से एप्लीकेशन में आया है। तो यहाँ पे आपको ऐप नोटिफिकेशन में आना है और इसे आपको कर देना है इनेबल। इनेबल करने के बाद यहाँ पे आप इसे परमिशन दे दीजिए। परमिशन देने के बाद इसे अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद बैक कीजिए और यहाँ पे आप ऐप नोटिफिकेशन को इनेबल कर दीजिए और आप उन उन एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लीजिए जिनका आप नोटिफिकेशन बोलकर सुनना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे मैं सर्च करूंगा व्हाट्सअप। सेलेक्ट करने के बाद आपको बैक करना है। और दोस्तों एक खास बात आपको मैं बता दूं, इस एप्लीकेशन के लिए आपको play store में साठ रुपये देने पड़ेंगे और इसका लिंक मैंने आपको फ्री वाला नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां से जाकर आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। और अब यहाँ पे आपके फ़ोन में ये सेट हो चुका है और जब भी आपके फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ पे अब आपका ये पढ़कर बोलेगा। चलिए मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ।
Notification from WhatsApp. It says Rajaram Babu. Hi.
तो देख सकते हैं इसने बता दिया कि नोटिफिकेशन फ्रॉम व्हाट्सएप और किसके थ्रू आया है, राजाराम बाबू, और मैसेज क्या है, हाय का। तो इतना सब कुछ आपको बताएगा अब से आपका फोन और ये एप्लीकेशन।
From WhatsApp. It says message from Rajaram Babu.
तो एक से ज़्यादा मैसेज होगा तो ये मैसेज को नहीं पढ़ेगा, लेकिन अगर एक मैसेज होगा तो ये आपको पढ़कर बताएगा कि मैसेज क्या है। दोस्तों अगली एप्लीकेशन है रिप्लाई ऐप। ये एप्लीकेशन गूगल के द्वारा लॉन्च की गई है, लेकिन आज तक ये play store पर टिकी नहीं। लेकिन आपको डाउनलोड लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको कोई भी ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसे कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए और इसे आप दे दीजिए परमिशन। परमिशन देने के बाद अलाउ कीजिए और यहाँ पे ये आपके फ़ोन में परफेक्ट रेडी हो गया वर्क करने के लिए। कंटिन्यू कीजिए, अलाउ कीजिए, कंटिन्यू, और ये आपका रेडी हो चुका है। और अब अगर आपके फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो ये वहाँ पे आपका सजेशन देगा। ये देखिए मैंने हाई भेजा और हाई भेजने के बाद यहाँ पे मैसेज पहुँच गया।
From WhatsApp. It says message from Rajaram Babu.
देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ चुका है, लेकिन यहाँ पे खास फीचर ये ऐड हो चुका है कि यहाँ पे आपको ऑटो रिप्लाई ऐड हो चुका है और जिस भी मैसेज पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे वो मैसेज उसको चला जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मैसेज को टाइप नहीं किया, लेकिन यहाँ पे मैसेज पहुँच चुका है। और अगर आप इसे हिंदी में भी लिखोगे कैसे हो, तो ये हिंदी का भी रिप्लाई आपको यहाँ पे
From WhatsApp. It says Rajaram बाबू, कैसे हो?
तो देख सकते हैं यहाँ पे ये हिंदी में भी मुझे सजेशन दे दिया और यहाँ पे मैं ठीक हूँ, बढ़िया, जो भी मैसेज होगा मैं इसे सेंड कर सकता हूँ। मुझे टाइप भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है और मैसेज चला जाएगा। तो दोस्तों ये सब एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगा, सिर्फ एक एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा, लेकिन वो भी आपको पैसे देने पड़ेंगे साठ रुपये, लेकिन उसका लिंक मैं आपको फ्री वाला नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो वहाँ से जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं।